हुआ या फिर इस तरह की परिस्थितियां रहने दी गई किस तरह का हादसा हो जाए हादसे का इंतजार होता है हर बार कारवाई की बात कहीं जाती है लेकिन तब तक एक और हादसा हो जाता है कैसा था मंजर उस समय वो हम आपको बता रहे हैं जोरदार धमाके से जो कई किलोमेटर दूर भी रहागीर गुजर रहे थे वो भी अपनी गाडियों से नीचे गिर गए यह तस्वीर आप देख पा रहे हैं किस तरह का मंजर आपने धुए का गुबार देखा होगा पहले आग का गुबार उखता है फिर धुए का गुबार उखता है और एक किलोमेटर दो किलोमेटर तीन किलोमेटर पांच किलोमेटर दूर तक वो नजर आता है इससे आप अंदाजा लगा लीजे शेहर में जो कहीं दूर दूर कोनी में भी थे उन्होंने भी धमाके की गूज महसूस की है कमपन महसूस की है और जो पास में थे अब तो उनके शरीर के हिस्से मिल रहे हैं या फिर वो घायल अस्वताल पहुचा दिये गए है और ये घटना क्रम पेटलावत की याद दिलाता है आप देख रहे हैं इस धमाके में 89 लोगों की जान चली गई थी खाद के गोदाम में यहाँ पर ब्लास हुआ था जिलेटिन रोड वहाँ पर रखे गए थे उनमें धमाका हुआ अवैक तरीके से माँ जिलेटिन रखे गए थे इससे अंदाजा लगाईए इस घटना क्रम से पेटलावत जाबुआ के पेटलावत में जो हुआ उससे आप कनेट करिए कि हर्दा में कितना टन बारूद रखा रहा होगा कि ये घटना क्रम हुआ कोई भी बक्षा नहीं जाएगा और जो घायल हुए है जो प्रभावित साथ से के उनको फोरन आर्थिक मंदद देने का भी एलान सरकार की ओर से कर दिया गया है और साथी मंत्राले में एक इमर्जनसी बैठक भी सीम ने बुलाई है गटना पर सीम सक्स है डॉक्टर यादाउने दोटू कहा है कोई भी बक्षा नहीं जाएगा इसके अलावा एसीएस मिस्टर सुलेमान उनकी अगवाई में एक टीम बनी हुई है वो छे लोगों की टीम है वो इस पूरे रहत और बचावकारी को देखेगी तका लोगों की जो स्थितियां है जिस तरह की स्थितियां है उससे वो मॉनिटर करेगी कमेटी एसीएस की अध्यक्षता में चाहसादसी कमेटी तो सीएम पलपल की अपडेट ले रहे हैं उसके अलावा प्रधान मंत्री की नजर भी साथसे को लेकर बनी हुए के साथी राष्टपती ने भी इस पूरी घटना को लेकर साथसे पर दुख व्यक्ति किया है हमने गोशना किये कि जो भी घायल होगा उसका इलाज पूरा मुफ्त के जाएगा जिनके घर में गुटना गटी है या जिनकी मिरत्ति उडी है उनको परिवार को लगबग 4,00,00 रुपिया प्रती परिवार उसमें देने की हमने कोशना की है साथ यसाथ कोशिश कर रहे हैं कि इसमें जो गायल है उनको पूरा रथायोग सब्रकार का इलाज कराय जा सके और इसमें भी इस घटना के जाज के आदेज में उन्हें दिये होम सेकेटरी इसकी जाज करके पुरी रिपोर्ट मेरे को देने वाले हैं तो सी एम ड़कर मुहान यादव को आपने सुना और लगातार वो मॉनिटर कर रहे हैं आज की जो व्यस्तताय थी आज जो उनके कारगरम थे वो सब कैंसल उन्होंने कर दिये हैं आग जनी के दोशियों को छोड़ेंगे नहीं मामले में कठोर कारवाई करेगी राज्य सरकार और यह उम्मीद भी है एक महीने दो महीने के भीतर वो चार अफसरों को चार अफसरों पर सक्ती वो बरत चुके हैं तो हर अबडेट हम आप तक पहुँचा रहे हमारे तमाम सायोगी हैं वह हमारे साथ बने हुए किस तरह के स्थितिया है और तो लगातार हर जगा पर जो हमारे सायोगी है वो तैनाथ है हम तक वो जानकारिया पहुचा रहे हैं मिखलेश आपको नजर आ रहा हूंगे कुछ लोगों से वो चर्चा भी कर रहे हैं हर्दा में जो हाथ सा हुआ उससे लिकर लगा था रीयक्षन भी मिल्राए है मिखलेश के पास भी हम आपको ले चलेंगे जानेंगे किस तरह के रियक्षन महाँ से आ रहे हैं और मितलेश आप तक मेरी आवास पहुँच रही हो क्या कुछ अपडेट किस तरह के रियेक्शन कहा है इस वक्त आप हैं चली मितलेश के पास थोड़ी दिर बाद हम आपको ले चलेंगे हर्दा में ये बड़ा हाथसा और इसके बाद न्यूज एटीन मध्यप्रदेश चातीजगर के जो हमारे तमाम सहयोगी है ग्राउंड जीरो से लेकर अस्पताल तक में तहना थें इसके साथी नाम आप देख पा रहे हैं उन लोगों के जोने अपनी जान इस हादिसे में गवाई है साथी टोल नंबर्स भी हम आपको दिखा रहे हैं ताकि वक्त रहते वहां पर जानकारी आप हासिल कर सकते हैं तवाम टोल नंबर्स से चली मिथलेश के पास हम आगे आपको लिए चलेंगे मिथलेश वेस्थ हैं तो जुड़ नहीं पा रहे हैं वो हर्दा में ये धमाका और उसके बाद लगातार जो पुराने हाथ से जिसका भी जिक्र भी हम लोगों के आपने देखा पेटलावत की याद दिलाता है और भी बहुत सारे हाथसे हैं अस्पताल में आग लग जाती है जबलपूर में अस्पताल में आग लग जाती है और सिर्फ एक एग्जिट पॉइंट वहाँ पर अगर हर्दा में इस तरह का हाथसा हो जाए तो सवाल उठने लाजमी है तमाम जो सही होगी है वो बने हुए है ग्राउंड जीरो पर भी हम आपको लिये चलते हैं तो शैलेंदर आपको दिखाए दे रहे हैं प्रशांद आपको दिखाए देरे सके साथ ही मिठलेश भी लगाता जानकारी पहुंचा रहे हैं आप तक लेकिन पहले शैलेंदर में आपका रुक करूंगी आपके पास सब्सक्राइब करें जो यहां पर मलवा हटाने का काम कर रही है देखिए फायर बिग्रेट की गाड़ी आई एसा बता जा रहा है एसडी आरेफ की इंडी आरेफ की टीमों ने आगे जो मलवे के पास आगे जाकर वहां पर सर्चिंग किये तो कुछ शव यहां पर अंदर उन् फायर बिग्रेट की गाड़ी पानी से उसे आग को बुजाती भी दिखाई देरी यहीं पर बताया जा रहा है कि कुछ लोग या कुछ शाओ जो हैं वो इसके नीचे धबे हुए हैं यहीं से इंडी आरेफ ने एक शाओ को निकाला था जो पूरी तरिकत है जल चुका है और वो यहां पर और भी शाओ जो भागते समय या यहीं पर दब गए जब बिल्डिंग तूट कर गिरी विस्पोर्ट के बाद तो यह वो इस्पोर्ट है जहां पर काफी बड़ी संख्या में शाओ फसे हुए हैं बताया जा रहा है कि यहां पर करीब 50 के करीब संख्या है यह आपको इंडियारेफ के जो जवान है एजडियारेफ की टीम अंदर जाने के प्रयास करती हुई यह सर्च करती हुई नीचे बेट कर देखती हुई कि आखिर किस हिस्से में शव है या कोई घायल है उसकी मदद की जा सके तो सबसे पहले यहां पर पानी की बोचारे मारकर उस आग को या जो बारुद बधदक रहा है भबक रहा है उसको पानी की बोचारे मारकर या बुझाया जाएगा उसके बाद यहीं से एस्टी आरेफ की टीम अंदर इंट्री करेगी और कुछ लोग है जब तक थोड़ा बहुत मलबा यहां जो लगातार बनता हुआ हुआ ह से हटाने का काम भी जोर शोर से जारी है मुस्तेदी के साथ प्रसासनी कमला इंडियारेफ की टीम है लगी है यह संभावना बहुत कम बताई जा रही है अब कि यहां पर कोई मलबे के नीचे बचा होगा लेकिन फिर भी उम्मीदे कायम है उम्मीदों के आधार पर तेज र सारा था कि तकरीबन एक एकड़ में यह मौत की फैक्टरी चल रही थी अभी जिस तरह से यह आकड़े निकल कर इंसान आकड़े में तबदील हो गया सबसे बड़ी दुक्की बात तो यह है मैं आपसे यह जानना चाह रहा हूं कि क्या यह आखड़ा अभी और बढ़ेगा अब चुकि NDRF नए अपरेशन ले लिया है वो अलग तरह से अपरेशन करती है प्लीज कंटीनू शैलेंद्र बिल्कुल देखिए यह आकड़ा बढ़ना तय है क्योंकि यहाँ पर खुद जो प्रसास्निक महकम में के अपसरे वही बता रहे हैं कि बहुत संख्या में लोग हैं प्रत्यक्ष दर्सी भी बता रहे हैं कि यहाँ करीब पचास से जादा लोग अभी भी अंदर मौजूद है क्योंकि सुबह बहुत बड़ी संख्या में लोग या आड़ बजे ही आ जाते थे जाब मजदूरी करते थे पटाके बनाने का काम करते थे तो अभी बड़ी संख् प्रत्यके से जलकर भस्म हो चुके उन लाशो को शव को यहाँ पर निकाला जाएगा बड़ा ही विबस मारमिक द्रत से कि यहाँ पर सबके चेहरे मायू से लेकिन टीम मुस्तेदी के साथ काम करेए इस्थानी लोगों को अब यहाँ से पीछे कर दिया गया है ताकि यहाँ पर किसी भी तरह की कोई माहोल जया लोग गमगीन है वो यहाँ पर नहीं आएं सिर्फ यहाँ पर अब रेस्क्यू टीम में अपना काम करी इंडियारेफ अपना काम कर रही है और बाकी टीम में लगी है और अब देखिए कुछ शाव को लेने के लिए टीम में अंदर जाती है मिठलेश के आपडेट आपके पास है और फिलाल इस वक्त मैं इंदर के एमवाई हासिप हास्पिटल में मौझूद हूँ इनके परिवार के जो लोग है वह यहां पर आने वाले कौन लोग है जो घायल हुए है और मेरी सास घायल है क्या क्या सूचना मिली थी आपको क्य इनके परिवार के लोग उसी फैक्टरी में काम करते थे और कबसे नोग वहां पर आ रहे हैं हरदा में जहां आपका सफुराल है थे उसक्तें उसकी तॉन्ड़ी तो착्ता उसक्ता निए कषिया ओछ फालें। फून आया। जब आप इन दौर में थे कि आपे इहाँ पर étaक्र में यहां बारर्वाधे के अस्पास फूनका। परिवार के कुछ और लोग वहां पर काम करते हैं कि जो लोग इस हादसे में घायल हुए इनके परिवार की वहां मकान उनका मकान था यह वों फैक्टरी में काम कर रहे थे क्या आपके परिवार के लोग फैक्टरी के ठीक पास में मकान था और इनके परिवार की दो मैला हैं जिनने गंभी चोट लगा जिसके बाद उन्हें हर्दा से इंदोर के लिए रेफर किया गया है एंबुलेंस का इंतजार है सारे तैयारिया इंदोर में कर ली गई है पन यूनिट जो है बन यूनिट का कारिश्टर खुद इंदोर करेक्टर आसी सिंग ने किया तो सिप सरकारी अस्पताल नहीं प्राइबेट अस्पतार सरकारी अस्पताल तमाम जहां पर जो भी बन यूनिट है वहां पर जो व्यूस्ताय है इलाज के लिए इंतजार किया जा रहा है उस एंबूलेंस का जो हर्दा से इंदोर के लिए रह पर हुई है यह बात भी पता लगाईएगा किसी अब सर से कि क्या कोई ग्रीन कोरिडोर तरह ग्रीन कोरिडोर जैसी व्यवस्ता की गई है ताके फटा-फट लाया जा सके किस तरह की व्यवस्ता यहां पर उक्चार के की गई है एक संख्या जानने की कोशिश भी कीजेगा मितलेश अगर आपकी अब आगे चर्चा होती है मैं आओंगा आपके पास प्रशांत भी लगातार बने हुए प्रशांत हमीदिया से क्या अपडेट जे बिल्कुल देखिए बिललित एक जो मरीज यहां पहुचा था या घायल पहुचा था रहीम नाम का शक्स उसकी मौत हो गई है और हालकि वो उस हाथ से में नहीं बलकि लोगों को बचाने के लिए गुसा हुआ था और उसके उपर दीवार गिर गई थी जो जानकारी मिल रही उसकी मौत हो गई है बाखल यहां पर च्छे मरीज यहां पर पहुचे थे चार अलग अलग और शुरुआत में रहीम आया था दूसरी अंबुलेंस से जिसकी मौत हुई है और दूसरा यह कि अभी बी इंतजार हो रहा है कि कुछ और अंबुलेंस आए की बताया गया है कि वहां से 20 अंबुलेंस डिस्पेच हुई है अब यहां पर 4 अंबुलेंस आई है आला कि बीच में यह भी बताया जा रहा है कि कुछ लोग जो परीजन है वो किसी प्राइविट हॉस्पिटल में भी कुछ लोग लेकर गए हैं अपने मरीज को तो अब कुछ और हो सकता हैं जो वहां पर rescue करने पहुंचे हो आम लेकिन चुकि लगातार back to back लगातार धमाके हो रहे थे कि बाद एक धमाके हो रहे तो उस हाथसे का वो लोग शिकार हुए हूँ या फिर वहां से लोग गुजर रहे हूं ऐसे लोग भी हाथसे का शिकार हुए थे वो तस्विरें लोग affected हुए हैं, गंबीर तोर पर घायल हुए हैं, वो भी यहां लाए गए हैं, साथ से से जुड़े वेकुल, छे मरीज़ अभी भी यहां पर हैं, इंतजार हो रहा है, अभी मरेन शिवाजी पटेल, मद्यप्रदेश, शासन के मंतरी यहां पहुचे थे, वो कह रहे हैं कि ह हम कोशिच कर रहे हैं, ह professionsお願いします, यहां पर एरिकुड करने की या फिर वहाँ से यहां पर एर-लिफ्ट करने की जो ज़्यादा घायल हैं, गंबीर घायल हैं, जिने जादा जादा ज्यादी ईलाज की जरुश्याउथ, उन्हें हैं ईयां यहां पर एर लिफ्ट किया जा सकता है, ह सब्सक्राइब आपके पास बिल्कुल देखिए मैं इस वक्त उसी जगे पर मौझूद हूँ जहां आज जो बड़ा हासा हुआ है यहां पे आप देख सकते हैं जो एक बड़ी इमारत थी फैक्ट्री ती जहां फटा के बनने का काम होता था वो पूरी तरह से जमीदोज हो ग बलबा यहां पर कered जब से यह पूरा हासा हुआ है इसके बास से जो रैसके आटरी जो स्कने बहँ होता थानस की देखाई देगी आज जो जल्ती देखाई देगी दूआं ओट रहा है चारो तरुट रहा है जो फायर ब्रिगेड की टीम्स हैं उनके दौरा पानी की बचा जैसी बी और पोकलिन जैसी मशीनों के द्वारा जो मलबा है उसको हटाने की कोशिश की जा रही है अभी भी यह लोग बता रहे हैं यहांपे की बड़े संक्या में यहांपे लोग जो हैं वह इस मलबे के भीतर दबे हुए हो सकते हैं जिन्हें अभी तक बाहर नहीं निकाला जा सका है हलाकि ये भी जानकारी आई है कि दोसों से जादा लोग इस पूरे हासे में घायल है एक दरजन लोगों की मौत की जो करीब करीब पुस्टी है वो हो चुकी और आप ये देखेंगे देखें यहाँ पर बंब बनाने का काम होता था तो ये रसियां उसमें इस्तमाल क को कहा जाता है और ये अगर आप घरे जब हम लोग किसी त्योहार में या किस सरीके से जो फटाकों का इस्तमाल करते हैं तो यही एक सबसे बड़ा बंब होता है और यहाँ पर चारों तरफ इनका जो धेर है वो आपको नजर आएगा यानि की बड़े-बड़े जो फटाके हैं वो बनाने का काम यहां पर होता था इसी से अंदाजा लगाए जा सकता है कि कितने जॉलनशील पदार यहां पर इस जगह पर होंगे और यह जो रहवास ही है यह अभी मुझे बता रहे थे हैं कि यह जो आसपास के घर हैं वो तक यहां पे तबाह हो गए कैसी इस्तिती यहां पे आसपास के घरों की अभी तक का हर्दा का सबसे बहेंकर यह विस्पोर्ट हुआ है आसपास के घर में छे दो चुके हैं जो दुकाने उन्हें आके जाज करती थी और ये दीपक जरा ये पेड़ बता दीजे ये हरा भरा एक पेड़ हुआ करता था जो धमाके के बाद आप देख सकते हैं कि पूरी तरह से सूख गया है और एक इस पूरे हाथ से में यहां के लोगों का यह कहना है कि अच्छी बात तो कम से कम यह रही कि जो फैक्टरी थी इसकी चारों तरफ गेहूं के खेट थे गेहूं की फसल अभी हरी थी और इसमें लगातार सिचाई का काम हो रहा था तो उस बज़े से यह हास्से की जो गंभीरता और भया वैता है वो बहुत जादा है इसमें कोई दोरा है नहीं लेकिन फिर भी और भी बड़ा यहास्सा हो सकता था लेकिन आजू बाजू खेत होने के चलते और पानी की सचाई होने के चलते यहास्सा और ब्यापक रूप नहीं ले पाया और बड़ा नहीं हो सका आप यहां पे जो गाड़ियां आपको यहां पर नजर आएंगी जो आसफास गाड़ियां यहा हमला है चाहिए फायर बिगेट का हो या डिस्ट्रिक एड्मिस्ट्रीशन का हो या फिर जो रेस्क्यूटी में भुपाल से और सेंट्रल से भी आई हुई है उनकी हम बात करें तो वो सब भी यहां पर लगतार लगी हुई है और अपना काम बखूबी कर रही है कोशिश कर रह है कि साग पर काबू पाया जाए साग को बजाया जाए चारों तरफ से आपको यहां पर पानी उड़ता हुआ दिखाई देगा पानी दुआ मलबा राक और अवसेश इसके लावा यहां पर कुछ नहीं बचा है यहां जिन्दिगियां गुलजार हुआ करती थी आज सुबे है और यहां के लोग यह कह रहे हैं कि हमारे शहर के लिए काला दिन है इससे बुरा कुछ हो नहीं सकता था जो यह हासा पूरा पेश आया है और आप यहां तस्वीर आगे जी प्रेशास हम को आगे यह निड़ने लेना चीए कि इस रोड के ओपर आगे में दो फेक्ट्रिय और जब हासा हुआ आपको अंदाज आ है कितने लोग मौजूद होंगे उस समय यहां पर जिस समय हासा होगे कम से कम 200-300 लोग वरकर जिनके फ्रेक्रिक अंदर होंगे कितने लोग बच पाएं होंगे अभी नौ से ग्यारा लोगों के बीच में आकड़ा पहुच चुका है जो दैथ हो गई है कुछ पचासे लोग घयल हुए जो कुछ इसमें सड़क चलते रहा गिर भी है उनकी गाडियों को भी डेमेज हुआ है कि कुछ लोगों के अभी भी क्या ऐसा कोई क्या रहा है असपास का लोग कि हमारे कोई परीजान है वो लापता है वो नहीं मिले अभी कह रहा है जब यहां पर अनुमम चार्सों पांसों लोग डेली काम करते थे अपन धाइसों कभी आकड़ा बनाओ तो अभी 26 जो 69 लोग जिस प्रकार के कार खाने पर जो लाइसेंस था जितनी बारुत का लाइसेंस था उससे कई गुना अधिक बारुत यहां पर रखा गया था मतलब इन लीग लिए काम चल रहा था इन लेगी यह चली रहा था इसके आगे भी दो फेक्ट्रिया है इसी बंदी की और भी आगे पर अब निकल कर सामने आने लगी है कि परमीशन थी यह नहीं थी सील हो गई थी फैक्ट्री फिर उसके बाद भी क्या यहां पर कुछ गलत तरीके से काम किये जा रहे थे हर एक इंडस्री का अपना एक सेक्यूरिटी प्रोटोकॉल जो है वो होता है तो क्या उन सुरक्षा यहां पर जो खिलवाड हुआ है जो खेल हुआ है और यह भी पदा चल रहा है कि कुछ पशू जो है वो भी इस पूरे हास्से की चपेट में आया है यह देखिए थोड़ी सी अभी जो यहां पर मशीने काम कर रही थी वो यहां से थोड़ी सी अलग हुई है तो मैं आपको प्रिक और यहां पर नजारा दिखाना चाहूँगा देखिए रस्थियों के डेर के डेर, बारूत का डेर का डेर, यहां पर पूरा पसरा हुआ है और इससे समझा जासकता है कि किता यह जोलनशील पदार्थ हैं जो यहां पर रखे हुए थे जिनमें आग लगी थी जिनमें पचास से ज्यादा लोग मलबे में दबे होने की आश्रंका है पचास से ज्यादा और रेस्क्यू आपरेशन में एंडी आरेफ की टीम यहाँ पर लगी हुई है कुछ शाव यहाँ मलबे में दबे हुए नजर आए है पिल्कुल ओर जिनको लगातार निकालने का प्रेस किया जा रहा है एंडी आरेफ की 30 टीमें यहाँ पर मौजूद हैं हर्दा अग्निकार्ण से जुड़िये बड़ी कबर आपको बता रहे हैं पचास से ज्यादा लोग अभी भी मलबे में दबे हुए है और रेस्क्यू ऑपरेशन में अंडी आरेफ की टीम जुटी है अब लोग के लिए भी मल्यों में के जैनों की जाने में निकाल सकती है अगर प्रसासन की जाब से इसके बिले इतना नावालिक बच्चे यहाँ पर सतम हुए तो वासू हमारे सयोगी ग्राउड जीरो से जहां पर यह फैक्ट्री थी जो अब सिर्फ वहां पर मलबा ही मलबा दिखाई दे रहा है वहां जो तमाम लोग इखटा है वो जानकारी उनसे हासिल कर रहे है वासू बहुत साफधान रहते हुए आप इस पूरे एरिया में मुव्मेंट कीज़े क्योंकि यहाँ पर अभी भी धूआ उड़तावा दिखाई दे रहा है कूलिंग का काम हाला की किया जा रहा है लोगों के यहां बड़े पैमाने पर जो लोग है वो यहां पर फसे हो सकते हैं और लगातार जो रही है जो चल रहा है उसमें और भी लोगों के यहां पर हताथ होने की जो जानकारी है वो बिल रही है और इससे पहले रही है शालेंद्र भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं ग्राउंड जीरो से जो वहां पर मौझूद गोडाउन की तस्वीर दिखा रहे हैं जहां पर अभी भी ब सबाच्चित कीजिया करो हो सके तो अभी तक मारे जा चुके हैं तो एक दर्द है एक बयानक गुसावी लोगों में है और अभी भी रेस्क्यू अभ्यान चल रहा है अब यह देखना होगा कि इसके जिम्मेदारों के खिलाफ आखिर जिला प्रसासन या सरकार क्या करती है दोसियों को कब जेल की सीख्चों के पीछे पहुचाया जाता है केमरा में अजय किताब करते हैं कि आखिर कब कारवाई होगी वासू हमारे साथ लगता जुड़े हैं वासू जो लोग आपके साथ मौजूद है उनका कहना है कि 2000 लोग लगभग यहां पर काम करते थ क्योंकि बहुत सारे लोग यहां पर काम करते थे और बहुत सारे लोग यहां पर काम किया करते थे लेकिन उनकी जो संक्या है वो पिलाल निकल कर सामने नहीं आ रही हो साशन प्रशाशन के जो लोग हैं वो यहां पर अभी भी मुस्तेद हैं और काम अपना कर रहे हैं अपन ऑप थिसके पिछेद्व हैं जो फिर्टक करम्चारी थे उनके भी मतलब सबर्स बने यह दो 안돼 वाटर सी इस वर्टव क्षा सब्स。 वो भी खतम हुए या आपको जानकारी मिली यह विल्पूल। पहले भी कुछ हासे होते थे क्या। बिल्कुल पहले भी तीन से चार वार घटना है उई तो उसमें भी मतलब फैक्टरी जो मज़़ूर थे वो खतम हुए एक सफाई करमचारी सेहर में जो मतलब कूड़ा उठाता था वो उन्हें मतलब सेहर में फटाके बनते थे तो फटाके का कूड़ा उठाया उनने मां कच् गाड़ी खली करी तो उससे वो खुद जल गया और खुद खतम हो गया तो क्या तुछ जो आकड़े सामने आ रहे हैं आपको लगता है कि कुछ कम उसमें नुकसान बताया जा रहा है या कम से कम दो हजार लोगों का केजुएल्टी है यहां है यह बहुत बड़ी बात है यह बहुत बड़ी बात है अगर इसमें सचाई है जो इस फानिये लोगों का यहां पर अनुमान है हम उमीद यही करते हैं कि काश यह जो भाई साब चीज कह रहा है वो ना हो जादा से जादा लोगों की जान बच जाए लेकिन अभी भी इस पूरे मामले में इस पूरे हास्ते में कुछ बड़े आकड़े जो हैं वो सामने आ सकते हैं जो यहां पर इस्तिती है जो यहां पर सूर्ते हाल है हाल फिलाल वो तो इसी और इशारा करता हुआ नजर आ रहा है और मैं खुद यहां पर हूँ और महसूस भी कर पा रहा हूँ कि हास्ता जो है कितना भयाव है और कितना बड़ा है क्योंकि दुएं का ऐसा गुबार उर्ता हुआ यहां पर दिखाई दे रहा है नजर आ रहा है और मैं ये भी कोशिश करूँगा यहां पे जो दमकल की जो टीमें हैं जो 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 यहां पे काम कर रही हैं और अपनी कारवाई को अंजाम दे रही हैं अगर वो क नजर बनाई रखिये इन दौर से भी जुड़े हुए हैं मितलेश लेकिन इस बीच एक बड़ी खबर हर्दा अगनिकान पर बड़ा आक्शन हो सकता है बहुत बड़ी खबर कलेक्टर SP को हटाया जा सकता है क्योंकि लगातार सवाल ये क्याकिर आक्शन कब होगा SDM और CMHO पर और वासू जहां पर ये फैक्टरी थी वहां का हाल आपको बता रहे तो दिखारे चैलेंडर चोहान भी लगातार जुड़े हुए हैं इसके अलावा मितलेश प्रशांत भी आप तक हर जानकारी पहुचा रहे हैं मितलेश आपका मैं रुक करूंगे आपके पास क्या है उनका इस वक्त यहां पर विंतिजार कर रहे हैं तस्वीर में आपको दिखा रहा है जो एमवाई के अधिचेक है वह आपको तस्वीरों में गेट पर नजर आएंगे बर्न यूनिट की जो भी यहां के ब्यूस्ता हैं दुरूस्त कर ली गई है चलिए उनसे बात भी करते ह सबसकतर है चलिए जो अभी पेसेन्ट अरि है उनको बजी इंजरी है सब्सक्राइब करने के लिए अभी तक जो लोग यहां पे जिन से हमारी बाचित हुई है उनके परिवार किसाब से करी 20 से 25 लोगों के जानकारी आई सामने कि जो उसी फैक्टरी में काम किया करते थे और उसी फैक्टरी के बिलकुल पास में उनका मकान था वहां रहते थे जिनको गंभी चोट लगी है उन्हें इंदोर रेफर किया गया उनके परिवार के लोगों को इंदोर रेफर किया गया वो इस वक्त हस्पताल में मौझूद है और कई ऐसे लोग हैं जिन से संपर्क नहीं हो पा रहा है और उनकी अपने लोग उनकी तलास कर रहे हैं और देखे कुछ दिर पहले इसी के बाद प्रसासन से लोग मांग कर रहे हैं अपील कर रहे हैं उसके लिए बगादा एक हैल्प ला चल रहा है वह की साल्वा पर हैं और फिला लेकिन इस वक्त में मौशठील मौशूद है और यहां इघ्राराइब है अट कि शैलेंडर की आवाज नहीं पहुंद पारी है लेकिन प्रशांत भी लगाता जुड़े हमीदिया हउस्पिरिल के पास से प्रशांत वहाँ पर क्या ambulance के आने का सिलसला जा रही है अभी क्या कोई latest जानकारी आपके पास कोई body क्या कोई घायल वहाँ पर अभी दिखाए दिया जी जी देखें अभी इंतजार हो रहा है चार ambulance अभी तक आई हैं और कुल छे मरीज आए इनमें से एक रहीम नाम के जो घायल था उसकी death भी हो गई है वो घायल हलाकी बताए जा रहा है कि उस हाथ से नहीं बलकी लोगों को उस लिहाँ से एक मरीज की जान गई है भी पांच मरीज अंदर हैं कुल पचास बैड़ यहां पर रिजर्व रखे गए गए दस बैड़ एमस में भी रिजर्व रखे गए गए लेकिन जो जानकारी मिल रही कि जो लोग वहां से आए हैं Green Corridor जो बनाय गया था उसमें से परिजन प्राइविट हॉस्पिटल में भी कुछ लेके गए हैं या कुछ और दूसरे हॉस्पिटल में भी लेके गए हैं जिसे जहां जो स्वेटेबल नजर आया है उससाब से और कुछ जो एम्बुलिंस हैं वो हम नीचे स्क्रीन पर फ्लाश भी कर रहे हैं कि इस वक्त किन लोगों की जानकारी हमारे पास है और आधिकारिक तौट पर जिन लोगों की बारे में पता चला है कि अब वो नहीं रहे उनका नाम भी लगातार नीचे अम फ्लाश कर रहे हैं आपना काफी जग जोड देने वाली है पूरी घटना और इस तरह के ब्लास्ट वाकई में कई इस सवाल अपने आप में खड़े करते हैं हमारे तमाम स्योगी भी लगातार जुड़े हुए है शालेंदर चोहां शालेंदर क्या आप तक आवाज आ रही हैं कि शालेंदर क्या आप तक आवाज आ रही है कि शालेंदर वहां क्या मुवमेंट है मैं उसी स्पॉर्ट उसी स्पॉर्ट पर मोजूद हूँ जहां पर एंडी आरेफ का सबसे अहम अभ्यान चल रहा है रेश्क्यू का जहांब पर सबसे भड़ी फैक्टरी थी सबसे ज़ादा मज़़ूर forefront काम करते थे यह वो दो हिस्से हैं जहांपर अब सबसे जरूरी रेश्क्यू चलाया जाहा है क्योंकि यहीं पर बताा जा रहा है कि सबसे ज़ादा बॉडी इसकी अंदर इमारत के तो अब मलबे की सफाई का काम तेजी से चल रहा है यह वो इमारत है और उससे लगा हुआ जो दोनों गोडाउन पूरी तरीके से तीन मंजीला जो गोडाउन था जो ध्वस्त हो चुका था तो यहां पर अभी रेस्क्यू अभियान चला जा रहा है यहां पर का अभी भी कुछ थ थोड़ी थोड़ी दिर में यहां बारूद जलती हुई दिखाई दी जब यहां पर पानी की बोचारे मारी गई तो यहां अभी भी ताफी बारूद है लेका कूलिंग में भी समय लगता है शैलेंदर हम आपसे और अब तमाम सयोगिस जानकारी हासिल करते रहेंगे इस